चतिस गड़ के सूरजपोर जिले से दिल दहला देने वाली घटना सामने आई यहां एक महिला ने अपने दो मासूम बच्चों के साथ खुद को आग लगा ली जिससे तीनों की मौत हो गई आपको बता दे कि उसका पती के साथ अक्सर जगड़ा होता था तो वही पती रात को डूटी के लिए निकला था जिसके बाद महिला ने ये खौफनाफ कदम उठाया मामला भट काउं थाना छेतर का है आपको बता दे कि जहरी निवासी संजीव कुमार चौदरी ऐसी सीयल में काम करता है वो अपनी पत्नी बसंती और दो बच्चे हिमाचल और अन्मोल के साथ रहता था रोज की तरह संजीव रात को डूटी के लिए निकला था बताया जा रहा है कि जैसे ही वाट डूटी के लिए गया बसंती ने खुद पर और बच्चों पर मिट्टी का तेल डाल कर आग लगा ली तो वही घटना के बाद उसके घर से धुआ उठने लगा जिसके बाद आस पास के लोगों को इस बात की जानकारी मिली फिर लोग पहुचे और देखा कि तीनों जल रहे हैं इसके बाद किसी तरह आख को बुझाया गया और तीनों को अस्पताल ले जाया गया वही संजीव कुमार को भी इस बात की सूचना दी गई आपको बता दे कि प्रात्मिक उपचार देने के बाद तीनों को अमिकापुर के नीजी अस्पताल में भेज दिया गया जहां तीनों के हालात में सुभार नहीं हुआ और उनकी मौत हो गई जिसके बाद यह पूरा मामला सामने आया वहीं इस मामले में अमिकापुर्जिले की मड़ी पूर्चों की पुलिस ने केस दर्च किया है विरो रिपोर्ट आई पीन